पहले कॉलर है महाराश्च्र से स्वागत है आपका तर मैं वो शिर्का ले रहा हूँ जैचुन का सिर्का मारे को आर ब्लॉकेज होगा था तो अप्रिसें होगा था मैं दो ब्लॉकेज निकला एक बाकी है तो उसके ले रहा हूँ एक एक चमज तो पहला ले रहा था लेकिन नहां नहां आपरिसेंटा तो मैरे आर मेठेन हो रहा था तो बंग किया था को आभी मुः एक एक चमज ले रहा हूँ потребट में हो जिनार ले रहा हूँ तो अभी मेरे अतकली में उरा लेकिन मैं वो कितना दिन मदलोगा खराब होता है और जो मेरा ट्राओ मेरा को अरिका जो घूली को है नो कि दोक्टर में मतलब आरिशे के लिए चामे को जब लगाय है है को उसके ऐले मृन और कौन साज कार जाबा ले सकता हूब ठीक जी तो दिखिए बहुत मुबारक आपके दो ब्लॉकिज तो खुल गए हैं और यह आप छह साथ महीने तो लें और डॉक्टर का इलाज भी लें लें कुछ दिन बाद यह दवा भी छूट जानी चाहिए और डॉक्टर की दवा भी छूट जानी चाहिए फिर आपको तकल ब्लॉकिज आप बता रहे हैं बाकी यह दो खुल गए हैं तो यह सिर्का जैतुन का या कलॉंजी का आपको लेना है और जब तक पूरे ब्लॉकिज ना खुल जाएं जब तक लेना है मैं अक्सर कहता हूँ के सजड़ी से बहतर आप यह पी लिया करें और जब आप एक पाने का सोड़ा मिला कर ले सकते हैं लेकि इसे छोड़े नहीं जब तक आपके बिलकुल कॉलिस्टॉल और ब्लॉकिज किलियर ना हो जाएं आपको डॉक्टर कहना दे कि आप बिलकुल अच्छे हैं और यह खराब कभी नहीं होता सिर्का यह खराब कभी नहीं होता आप अ कि ऐसा भी इलाज है जिससे हम बगार ऑपरेशन के अच्छे हो सकते हैं नेक्स्ट कॉलर है दिल्ली से दयावती जी स्वागत है आपका नमस्कार माम जी नमस्कार नमस्कार बाइटाब अधाब जैहिन स्वागत है हमारी बेन का क्यासे है भाई साव ? बस आपको याद कर रहे थे आपका फोन आ गया भाई साव आच मैं त्यार पाथ जिनकी बाद कख्ये करूंगी क्योंकि मेरा फोन न जाये लिए तो मैं भाई साव त्यार पाथ कोस्टन करूंगी छटे-छटे एक तो मतलब फायदे के बारें बता रही हूं ये यूरियन इंफेक्टन पर्शू इक तीस पारिक को वह एक अम्मा बोल रही थी ना कि उनको बहुत जादा जनन है तो वह साथ में अनवीरा में तो मैंने दिया अपनी जानकार को तो गोजल दी पंदरा जिन में उनको न तो तीन खुराक मकाब के अराम हो जा उनको बहुत शालों से जनन की इस नुक्से के साथ जट उनका नमक है और यह बताया था आपने जी के बहुत शुक्रिया और क्या सवाल है और सवाल यह बाई साथ कि जट जो सरबता आपने बताया कंठ में वो तोंसन के लिए किसी को कभी-कभी हो तो वो भी ले सकता है और कैसे ले और टॉंसेल के लिए देया बती जी क्या चीज ले सकता है तो क्या चीज ले सकता है तो क्या सरबत बताया था बहियान सुबह के ताइन पर सूँ हाँ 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 तूथ सिया तूथ सिया जी ले सकते हैं और बगएर जो रोगी नहीं है वो भी ले सकते हैं शेहतूत का बनता है शेरबत शेहतूत भी कहते हैं हमारे ज़वान में इसे तूत्सिया कहते हैं शर्बत तूत्सिया अच्छी कंपनी का कोई खरीद कर और पिया करें गले के टाउंसिल्स के रोगों में बड़ा काम आता है वाजिवनार केर भी इसके साथ ले तो बहुत ज्यादा फाइदा करता है अगला सवाल यह आपके लिए है भाई साब उस दिन बोल रहे से ना कि आप मतलब परोग्राम में अमारे से साथ रहना साथ भी करके कभी से लेना जाओं तो मैं आपसे कहते हूं आप अपना यह थोड़ना मतल्स क्योंकि बश्वीतनी मैलत करती है और उसका एक नाम होता है पैचान होती है तो आपका एक परिवार हो गया यह समय और भाई साब का तो हमाम कितनी बयाने कर्थी होगे तो आपके लिए भी आप रिवार देते है अपनी प्राचान को कभी खतम मत करना क्योंकि यह मड़ी मैं अलग से कमाई जखती है और एक बर और का रही हूं बाई साब यह बाई करनल साब पहले वैकती थे जो जिनोंने कहा कि आप रिटार्मेंट ले लो मैंने उनसे यह बात कह भी दी सुबा के प्रोग्राम में और अब सबसे ज्यादा मुखालफत वही कर रहे हैं तो मैंने उनसे कहा करनल थे फौज के और आप यह बैमानी कर रहे हैं आप अपनी सज खुद मकरर कर लो लेकिन यह सब महबत की बात हैं आपकी भी और जितने भी लोग जुड़े हुए हैं ऐसा कहते हैं वरना किसको किसकी चिंता किसको किसकी फिक्र है और मैं भी बस देखी कब तक आपके साथ हूं और यह भी जाने कब तक हमारे साथ हैं क्या होगा सब को बहुत शुक्रिया और कोई सवाल हो तो बताईए मेरे दिया बहुत बहुत शुक्रिया दयवती जी हमारे साथ जुड़े रहने के क्ograph कोशिश यही रहेगी सरके साथ जैसे आप लोग बने रहते हैं मैं भी बनी रहो और आप जितनी दुआएं हमें देती हैं उससे कई ज़्यादा दुआएं हमारी तरफ से आपके लिए निकलती हैं आप ऐसे ही अच्छी रहें और खुश रहें और सिखत मंद रहें अगले कॉलर हैं हमारे साथ हैदराबाद से रुबीना जी स्वागत है आपका थैंकियो माम बुश्मारी जी गुश्मारी जी गुश्मारी जी स्वागत है रुबीना जी आपका खैर मगदम है आपके बात करके बहुत खुशी हो रहे हैं सर हम देशे ने वीवर्ट को भी आप दास दीजिए सर क्या बुश्मारी जी सर हम आटिस हैं सर और आपके खदरदान है सर आप इस तदी के महा नायक है सर तो हमने तुछ आठ बनाए हैं सर आपके लिए आज़ी तस्वीर अगरा हम ने और मेरी बेटियां सब मिनके सर आपको भीजना है तो आप नमबर आपको दिलीट हो गया सर अच्छा योहू बहुत शुक्रिया मेरी तस्वीर कई लोग बनाते हैं और उसमें आपको भी शामिल हो गया क्या आर्ट है पता नहीं कि हम तो बहुत शोटा समझते हैं ऐसे आर्टिस के सामने अपने आपको कि शल्जा ऐसे जी पैंसिल से बना दिते हैं और हू बहू बना देते हैं मेरा तो बड़ा दिल चाहता कि मैं सीक लूँ लेकिन अप कहां उड़ा हो गया लेकिन एक और खातून है जो मेरी तस्वीर बनाती है अकसर में फेस्बुक पर डालता हूं वो अपने ब्रश्टे बनाती है बहुत जल्दी बनाती एक आप हो गया और एक डॉक्ट भी कभी नहीं मिले और वो एक और खातून है वो भी कभी नहीं मिली और इतनी महबबत कि उन्होंने मेरा एक बहुत बड़ा पॉर्ट्रेट बनाया इतना बड़ा कि मेरे उस पर लगावा है क्या कहते हैं रिसेप्शन पर बहुत बड़ा है और उन्होंने ये खाई जाहर क कि जब मैं मुकंबल कर लूँगा तो आप से आके मिलूँगा मैंना इजाज़त दी तो वो बिचारे लेकर आये अमरो है कि एक डॉक्टर है जो संगीतकार भी है शायर भी है और डॉक्टर भी है पैक्टिसनर है वो वहाँ से आये मैंने उनको बहुत स्वागत किया वो मेरे पर उनकी तस्वीर आज तक है और आपका भी बहुत देखो अच्छी होगी तो बहुत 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 शुक्रिया खराब होगी तो भी कुछ बुरा तो नहीं कहूंगा लेकिन आपके फन का पता चलेगा मैं कोशिश करता हूं कि आप से रापता कायम रहे हकीम सहाब ये बहुत कहां ले जाएगी दर्शकों को नहीं सबज में आता क्यूंकि मैंने खुद आपकी सारे स्केचिज अब देख लिये हैं कि दर्शक इतना आपको पसंद करते हैं कि वो आपके लिए श्वायरी लिखते हैं आपके स्केचिज बनाते हैं एक ही तस्पीर को कई तरह से वाकी मैं इस मामले में शाद सबसे ज़्यादा खुश नसीब हूँ कि मेरे साथ सो करोड लोग जुड़े वे हैं और उसमें वो इतने बड़े-बड़े फनकार हैं कि मैं तसबूर करता हूँ कोई मीजिक डारेक्टर है कोई पैंटिंग बनाता है और कहां से ये इल्म सीख हैं और मैं क्यों नहीं सीख सका लेकिन मुझे परवानी नहीं सीख सका इतने लोग जुड़ गए हैं ये तीसरा नंबर है आपका और मैं तो बड़ा खुश नसीब हूँ आपको सलामत रखे खुश रखे और जरूर आपकी इसकेश मुझ तक पहुंचेगी बलकुल पंजा जाहिन स्वागत है अब आपका मैं आपको दूस्ता ले रहा हूँ हाँ हाट का इसकेश बलार अब अब एक मेने का रहे हैं मेरे पास है वैसे मैं चुछी की होँ हूँ अब है कोई चेक अप कराया आपने उसके बाद कितने दिन से ले रहे हैं इसकी है आपकी ठीक है एक दने वो पूछना था थाइराइड के लिए और कुलूंजी का सिर्टा कैसे प्राइड थाइराइड के लिए हमें चाहिए कि धनिया 300 ग्राम और आवला सुकावा 100 ग्राम और मेथी 100 ग्राम मेथी का दाना इसको पाउडर बनाएं और इस पाउडर को एक चमश सुबा खाएं खाली पेट अपनी दवा भी खाते रहें जो थाइराइड की है और एक चुटकी नमक जैतून के साथ इसे इस्तिमाल करें और जो कि आप ठीक होने करीब हैं अगर एक दो महीने और भी लेना पड़े जो हार्ट ब्लॉक की जवाला नस्खा उसे आप ले सकते हैं और जो कि सब सिर्के बनाने का अलग तरीका होता है जैतून का सिर्का कलों जी का सिर्का और हमारे यूट्यूम चैनल है हकीम स्लिमान खान उस पर हमने सारे सिर्के बनाने यह सब सिकाए हैं आप उसे सब्सक्राइब कर लोगे हैं और यह जतने भी बाते आपकी मेरी हो रही हैं यह भी उस पर चली जाती है आप अपनी बात मेरी बात जो हुई है अगर आप भूल जाएं तो उस पर आप दुबारा से देख सकते हैं ये इसके चंग काट काट कार उस पर डाल देते हैं यूट्यूब पर हकीम सुलिमान खान को सब्सक्राइब करें और फाइदा उठा सकते हैं लखनाव से हैं ममता जी ममता जी स्वागत है आपका हमारे प्रोगाम में जाहिन नमस्ते सर मेरे कल भी फोन मिल गया था और आज भी मिल गया सर बड़ी सुपी हो रही हमको जी सर मुझे पोजना है मेरे हलो जी आवाज आरी ममता जी आप बयान कर रहती है इसलिए चाहते हैं कि आप कोई बता दीजे दवा ममता जी देखिए अलसी लें दो चार सो गिराम ले लीजिए सस्ती आती है अलसी और इसको साफ करें कंकर वगयरा भी बहुत मिला देते हैं इसमें और हलका सा भून कर पॉडर बना के रख लें इदेखिए बहुत अच्छा ने उसका है और कम असकम दस बीमारियों में घर में रहना चाहिए कोई रोगी हो या ना हो ये घर में होना चाहिए और अच्छे परिवार इसको रखने लगे हैं तो अलसी को लेकर हलका सब भूने पाडर बना के रख लें ज्यादा नहीं भूना और एक नमक जैतून आता है वो खरीदें वो अलग से रखें एक की खाने का सोड़ा दो गिलास पानी में ये डाल लें मिक्स कर लें आराम से मिक्स हो जाता है और एक चमच अलसी खाएं आदा चमच ये एक चमच और ये दो गिलास पानी पी लिया करें एक बार या दो बार दिन में बहुत परिशानी है तो दो बार तो ये किड्नी के सिस् के मताबिक रोके उससे ज्यादा पास कर दें लेकिन जब वो अपने जिम्मदारी ने निभाती तो ये नस्का उसको जिम्मदार बनाता है फिर इसकी और भी जिम्मदार यहां किड्नी की के क्रेटिनाइन ना बढ़े यानि गंदगी जो किड्नी में होती है आलूदगी वो न रोजाना आप बिलकुल नाईजे से कर देते हैं ना ऐसे लीवर किड्नी दिल और इसको ऐसे धो मांच के करता है कॉलिस्टॉल का दुश्मन है तो खून को साफ करता है और एसिडिटी कब्ज पवासीर इंफेक्शन और इसकिन की प्राबलम कोई दाने निकलते हों खुझल निकलती हो और मौहासे निकलते हो चेहरे पर मौहासे निकलते है वो बेहसाब ताकत यहां तक के तीजी से काम करता है यहां तक के सौराइसिस तक के मरीज इसको ले सकते हैं जी